Touch screen classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जो बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ था क्लास ट्वेल्थ का, history का जो क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन लेके आया हूँ, जो 2022 का है। तो यहाँ पे history का जो है ये निर्देश ये आप लोग पढ़ लेना। और यहाँ पे हम पहला क्वेश्चन लेके आते हैं, रामानंद के शिष्य कौन थे? तो रामानंद के शिष्य इनमें से सभी थे, सब थे। कबीर भी उनके शिष्य थे, रैदास भी थे, धन्ना थे, पीपा थे, ये सब रामानंद के क्या थे? शिष्य थे। तलबंडी किसका जन्म स्थान है? गुरु नानक का। तलबंडी जो है गुरु नानक जी का क्या था? जन्म स्थान था। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? तो इनका दरगाह अजमेर में है। ओके, क्वेश्चन नंबर चार है, काशी के प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था। जो काशी में, सॉरी, काशी में प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था तो कबीर का। कबीर का जन्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हुआ था, तो यहाँ पे कबीर का जन्म काशी में हुआ है। विजक में किसके उपदेश संग्रहित हैं? तो कबीर के। विजक जो है उनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जिसमें उनके उपदेश को संग्रहित किया गया, वो कबीर जी हैं। हेनसांग किस देश का यात्री था? हेनसांग चीन देश का यात्री था। तहकीक ए हिंद किसकी यात्रा वृत्तांत है? अलबरूनी की। तहकीक ए हिंद अलबरूनी की यात्रा वृत्तांत है। मौर्य काल का प्रसिद्ध यूनानी यात्री कौन था? मेगास्थनीज जो था मौर्य काल का प्रसिद्ध यूनानी यात्री था। और अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? महमूद गजनी के साथ। गजनी के साथ वह भारत आया था। कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आए थे? जहांगीर के दरबार में आए थे। आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? पांच भागों में आईने अकबरी को विभक्त किया गया है। दिल्ली में दौल, दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित की थी? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी परिवर्तित की थी। गुलबदन बेगम किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा था? ये हुमायूं की पत्नी थी गुलबदन बेगम। इन्होंने अक, अकबर के जो थे वो अपने पापा के बारे में जानना चाहते थे, इसलिए वे अकबर के आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा था। बादशाह नामा किसने लिखा था? तो यह है अब्दुल हमीद लाहौरी। अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा बादशाह नामा लिखा गया। फतेहपुर सीकरी किसकी राजधानी है? अकबर ने इसे अपनी राजधानी बनाया था फतेहपुर सीकरी को। अकबर ने किस सन दीन ए इलाही चलाया है? अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। अकबर के संरक्षक कौन थे? बैरम खां। भारत में मुगल वंश के संस्थापक कौन है? बाबर। फिर उसके बाद भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह जफर, जिसको बाद में रंगून भेज दिया गया था। फिर अकबर के समकालीन इतिहासकार कौन थे? बदायूनी। तो निम्न ऑप्शंस में बदायूनी होगा। और दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ? 1875 ईस्वी में। कॉर्नवालिस कोड कब बना था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। दामीन दह इको क्या था? भूभाग था। दामीन द इको एक भूभाग था, ठीक है।
मालवारी भू राजस्व व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई थी? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। संथाल विद्रोह का नेता कौन था? सिद्धू कान्हू। फ्रांसिस बुकानन कौन था? सर्वेक्षक था। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? 1600 ईसा पूर्व में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। लक्ष्मीबाई के गोद लिए पुत्र का क्या नाम था? दामोदर राव। जम जगदीशपुर में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? कुंवर सिंह। अठारह के विद्रोह के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? पॉमस्टन। निम्न में कौन हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है? तो विजयनगर। विजयनगर जो है वो हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है। यहाँ पे टिक मारना भूल गए थे क्योंकि हड़प्पा का जो जगह नहीं है वो विजयनगर होगा। ओके, विलियम्स जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की कब? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। दयाराम सहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज कब की थी? 1921 ईस्वी में। धौलावीरा किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सिंधी भाषा शब्द है। और हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार किस नगर में पाया जाता है? मोहनजोदड़ो में। पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक सही आता है? साहित्य आता है। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? भोगवा नदी के किनारे स्थित है। त्रिपिटक किस धर्म में साहित्य है? किस धर्म का साहित्य है? तो ये बौद्ध धर्म का साहित्य है। राजतरंगिणी किसने लिखी थी? कल्हण ने। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुई थी। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। फिर उसके बाद है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? एनी बेसेंट। जय हिंद का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस। द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया? 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? भीमराव अंबेडकर। भारत कब गणतंत्र हुआ? 26 जनवरी 1950 ईस्वी को भारत गणतंत्र हो गया। फिर उसके बाद है स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री कौन है? प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन है? लियाकत अली। बहादुर शाह जफर का को देश निकाल कर कहाँ भेजा गया था? रंगून, जो कि मुगल वंश का सबसे अंतिम शासक था। अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। फिर उसके बाद विपगत के सिद्धांत का संबंध किससे है? डलहौजी से। और अठारह की क्रांति किस तिथि से आरंभ हुई थी? 10 मई से। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? बम्बई में है। इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? 1931 ईस्वी में। भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। भारत में वास्को डिगामा कब आया? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। ब्रिटिश शासनकाल में भारत में धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? दादा भाई नौरोजी ने। ड्रेन ऑफ वेल्थ जिसको कहा जाता है, धन प्रवास का सिद्धांत। भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 ईस्वी को।
महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? 540 ईसा वर्ष पूर्व में। दिगंबर एवं श्वेतांबर किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। सांची मध्य प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? रायसेन ज़िले में स्थित है और मध्य प्रदेश का रायसेन में है सांची। प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किस शासक ने की थी? अशोक ने किया था। और है अकबरनामा किसकी रचना है? अबुल फजल की। शेर शाह ने चौसा के युद्ध में किसे पराजित किया था? हुमायूं को। जीतल किस धातु का होता है? ये चांदी का होता है। शाह जहांगीर, सॉरी, जहांगीर का शासनकाल कब हुआ? 1605 से लेकर 1627 ईस्वी तक है जहांगीर का शासनकाल। अकबर के काल में भूमि को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया था? चार भागों में। नवरत्न किसके दरबार में थे? अकबर के दरबार में। चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ? 1922 ईस्वी में हुआ। शेर पंजाब के नाम से किन्हें जाना जाता है? लाला लाजपत राय को। साइमन कमीशन भारत कब आया? 1928 ईस्वी को। निम्न में कौन सा आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ? सविनय अवज्ञा आंदोलन। डांडी किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। महात्मा गांधी ने अपना, सॉरी, पहला किसान आंदोलन कहाँ से शुरू किया? चंपारण से। और 1942 ईस्वी में कौन सा आंदोलन हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन। रोलेट एक्ट कब पारित हुआ था? 1919 ईस्वी में। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 1919 ईस्वी में। बंगाल के विभाजन की घोषणा कब की गई थी? 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के द्वारा। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया था? इब्राहिम लोदी को 1526। अकबर के दरबार का प्रख्यात गायक कौन था? तानसेन। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? यमुना नदी के किनारे। सुलह एक कुल की नीति किसकी दी, किसकी थी? ये अकबर की थी, सुलह एक कुल। ओके। किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर से जजिया कर हटाया था? अकबर ने। रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? जी एस लेबेदेव। यूनेस्को द्वारा किस वर्ष हम्पी विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था? 1986 को। हम्पी जो विजयनगर का है उसको 1986 में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की सूची में कर्नाटक में रखा गया। विजयनगर का महानतम शासक कृष्णदेव राय था। हम्पी किस राज्य में स्थित है? विजयनगर। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। अंगुत्तर निकाय के अनुसार महाजन पदों की संख्या कितनी है? सोलह। मगध साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? बिंबिसार ने। चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल था तेरह सौ तेईस से दो सौ अंठानवे ईसा वर्ष पूर्व, ठीक है, ये तेईस तिरानवे का डी है। विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। अशोक किस वंश का शासक था? मौर्य वंश का शासक था। मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य।
और है महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? संस्कृत भाषा में। पुराणों की संख्या कितनी है? अट्ठारह। आश्रम व्यवस्था में कितने प्रकार के आश्रमों का उल्लेख है? चार आश्रम का उल्लेख है। ओके। अश्वमेध यज्ञ का आयोजन क्यों किया गया? शाही संप्रभुता के लिए किया जाता है अश्वमेध यज्ञ का आयोजन। ये आपका सौ ऑब्जेक्टिव था और सौ ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन यहाँ पे मिल गया है। और यहाँ पे आपका सब्जेक्टिव है, ये तो आप अपना बना लोगे, आपकी बुक का ही है जो कि बुक से सारा पूछा गया है। ये आपका सारा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव के रूप में यहाँ पे सारा है। चार नंबर का जो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन, जिसमें से आपको पाँच नंबर का चार क्वेश्चन बनाना होता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, आपको किसी भी चीज़ में अगर प्रॉब्लम है, आपको किसी भी ट्वेल्थ का क्वेश्चन का सोल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.